हेलो दोस्तों, welcome to study universe Madhya Pradesh के number one channel for daily current affair के इस वीडियो में आपका स्वागत है। आज है 13 मई 2019 और यह हमारी एक सौ बावनवीं क्लास है। ट्वेल्व इंपोर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हैं जो आपके एग्जाम और आपके नॉलेज की दृष्टि से बहुत इंपोर्टेंट है। इन क्वेश्चंस को आप नोट कर लें क्योंकि ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड इंपोर्टेंट फैक्ट भी हम आपको बताते हैं, तो वो भी आपको याद रखने हैं। दोस्तों, अगर आपको एमपीजी के और करंट अफेयर से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम जाती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएँ, हम आपके आंसर जरूर करेंगे। चलते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पर। हाल ही में किसे अंतर्राष्ट्रीय नारकोटिक्स नियंत्रण बोर्ड के लिए पुनः निर्वाचित किया गया है? जिसका सही ऑप्शन है जगजीत पावड़िया। हाल ही में जगजीत पावड़िया को अंतर्राष्ट्रीय नारकोटिक्स नियंत्रण बोर्ड के लिए पुनः निर्वाचित किया गया है। दोस्तों, ये पहले 2015 में इस बोर्ड के अध्यक्ष चुने गए थे। दोस्तों, अब बात आई है अंतर्राष्ट्रीय नारकोटिक्स नियंत्रण बोर्ड की, तो आपको बता दें इसे शॉर्ट फॉर्म में आईएनसीबी भी कहा जाता है। यह बोर्ड नशीली दवाओं पर लगे प्रतिबंध की मॉनिटरिंग, मॉनिटरिंग करता है। तेरह सदस्य हैं इस नारकोटिक्स नियंत्रण बोर्ड में। दोस्तों, इसकी शुरुआत 1909 में की गई थी। मुख्य रूप से 1968 यानी 1968 में अस्तित्व में आया था यह बोर्ड, अंतर्राष्ट्रीय नारकोटिक्स नियंत्रण बोर्ड, और इसी में हाल ही में जगजीत पावड़िया को पुनः निर्वाचित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस अर्थशास्त्री का निधन हुआ है? तो इसका सही ऑप्शन है बैजनाथ मिश्रा। हाल ही में बैजनाथ मिश्रा जो एक अर्थशास्त्री थे, इनका हाल ही में निधन हुआ है। दोस्तों, इनका निधन उड़ीसा के भुवनेश्वर में निन्यानवे वर्ष की उम्र में हुआ है। इनके करियर की शुरुआत इन्होंने उन्नीस सौ उनचास में कटक से की थी। आपको बता दें 1985 से 90 तक ये राज्य योजना आयोग के चेयरमैन भी रह चुके हैं। तो आपको याद रखना है, हाल ही में जो अर्थशास्त्री का निधन हुआ है वह है बैजनाथ मिश्रा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में उपराष्ट्रपति जी किस देश की यात्रा पर गए हैं? तो इसका सही ऑप्शन है वियतनाम। हाल ही में हमारे उपराष्ट्रपति जी वियतनाम देश की यात्रा पर गए हैं। दोस्तों, आपको बता दें उपराष्ट्रपति जी वेंकैया नायडू वियतनाम और भारत के उच्च स्तरीय संबंध बनाने के लिए ये यात्रा कर रहे हैं। साथ ही दोस्तों, सोलहवें वैशाख दिवस पर भी शरीक होंगे वियतनाम में। दोस्तों, अब बात आई है वियतनाम की, तो आपको कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट और मैप में बता दें वियतनाम के बारे में। मैप में ये जगह वियतनाम को दर्शाती है।
वियतनाम की राजधानी है हनोई और मुद्रा है डोंग। वियतनाम के राष्ट्रपति हैं हुएन फू त्रोंग और प्रधानमंत्री हैं यूएन तन जुंग। तो दोस्तों, इतना आपको वियतनाम के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस कंपनी ने विश्व का सबसे अधिक रेजुलेशन वाला इमेज सेंसर प्रस्तुत किया है? तो इसका सही ऑप्शन है सैमसंग। हाल ही में सैमसंग ने विश्व में सबसे अधिक रेजुलेशन वाला इमेज सेंसर प्रस्तुत किया है। दोस्तों, आपको बता दें यह इमेज सेंसर 64 मेगापिक्सल यानी 64 मेगापिक्सल का है। इसका उपयोग मोबाइल में किया जाएगा। साथ ही 0.8 माइक्रोमीटर पिक्सल इमेज सेंसर के दो नए सेंसर भी प्रस्तुत किए गए हैं। तो एक साथ एक 64 का और एक 0.18 माइक्रोमीटर पिक्सल का इमेज सेंसर लॉन्च किया है सैमसंग ने। दोस्तों, अब बात आई है सैमसंग की, तो आपको कुछ सैमसंग की इंपोर्टेंट फैक्ट बता दें। सैमसंग एक दक्षिण कोरिया की कंपनी है। इसकी स्थापना 1938 यानी 1938 में की गई थी। सैमसंग का मुख्यालय सियोल साउथ कोरिया में है और इसके सीईओ व चेयरमैन है ली कन ही। तो दोस्तों, इतना आपको सैमसंग के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कौन भारतीय पुरुष फुटबॉल टीम के अगले कोच होंगे? तो इसका सही ऑप्शन है इगोर स्टिमिक। हाल ही में इगोर स्टिमिक को भारतीय पुरुष फुटबॉल टीम का अगला कोच बनाया गया है। दोस्तों, आपको इगोर के बारे में बता दें, ये हाल ही में आईएएफ के मुख्य जो प्रमुख हैं श्याम थापा ने ये जानकारी दी है। दोस्तों, ये क्रोएशिया के रहने वाले हैं, इगोर स्टिमिक क्रोएशिया के रहने वाले हैं और इन्होंने 1998 यानी उन्नीस वर्ल्ड कप में तीसरा स्थान हासिल किया था और इन्हें हाल ही में भारतीय पुरुष फुटबॉल टीम का कोच बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस हीरोइन को संयुक्त राष्ट्र के सतत विकास का एडवोकेट बनाया गया है? यहाँ पर किया गया नहीं, बनाया गया है। तो इसका सही ऑप्शन है दिया मिर्जा। हाल ही में दिया मिर्जा को सतत विकास और एडवोकेट बनाया गया है संयुक्त राष्ट्र के द्वारा। दोस्तों, संयुक्त राष्ट्र के महासचिव एंटोनियो गुटेरेस ने सत्रहवें वैश्विक सतत विकास में दिया के साथ अलीबाबा के चीफ जैक मा के साथ भी इन्हें शामिल किया है। दोस्तों, ये दोनों संयुक्त राष्ट्र के सतत विकास के एडवोकेट होंगे। आपको बता दें, सतत विकास का लक्ष्य आर्थिक विकास, सामाजिक समावेश, पर्यावरण, धरतीयत्व और सुशासन के बारे में जागरूकता फैलाना है। तो इतना आपको इस सतत विकास के बारे में याद रखना है और इसके एडवोकेट भारत की दिया मिर्जा और चीन के अलीबाबा की जैकमा बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में आई रिपोर्ट के अनुसार भारतीय फूड सर्विस तीन वर्ष में कितने करोड़ पहुँच जाएगी? तो इसका सही ऑप्शन है छह लाख करोड़ रुपए। हाल ही में आई रिपोर्ट के अनुसार भारतीय फूड सर्विस छह लाख करोड़ रुपए पहुँच जाएगी तीन वर्ष में। हाल ही में national restaurant association of India ने अपनी रिपोर्ट जारी की है। इस रिपोर्ट के अनुसार 2023 और 2024 तक फूड सर्विस 6 लाख करोड़ रुपए पहुँच जाएगी। अभी यह फूड सर्विस 4 लाख करोड़ रुपए है, जो तीन वर्ष में 6 लाख करोड़ रुपए हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस दूध संघ ने मध्य प्रदेश प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के साथ समझौता किया है? जिसका सही ऑप्शन है सांची दूध। हाल ही में सांची दूध संघ ने मध्य प्रदेश प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के साथ समझौता किया है। दोस्तों आपको बता दें यह समझौता पर्यावरण, प्रदूषण और प्लास्टिक का यूज कम करने के लिए किया गया है। दोस्तों समझौते अनुसार सांची दूध दूध प्लास्टिक बोतल और पाउच के खाली पैकेट वापस करने पर 50 पैसे देगी। आपको बता दें सांची दूध मध्य प्रदेश में प्रतिदिन लगभग सात लाख पैकेट बेचती है, तो एक हिसाब से प्रतिदिन कुल तीन लाख रुपए की छूट दी जाएगी सांची दूध के द्वारा। साथ ही दोस्तों प्रदूषण पर भी नियंत्रण किया जाएगा। तो इतना आपको याद रखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हाल ही में मध्य प्रदेश प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के साथ सांची दूध ने समझौता किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस जिले में बुंदेलखंड के लोक चित्रों पर आधारित चित्रकला प्रदर्शनी रखी गई है? जिसका सही ऑप्शन है सागर। हाल ही में सागर में बुंदेलखंड के लोक चित्रों पर आधारित चित्रकला प्रदर्शनी रखी गई है। दोस्तों रविन्द्रनाथ टैगोर जी की एक जयंती पर यह आयोजन किया गया है। इसमें बुंदेलखंड के तीज त्योहार कैसे मनाए जाते हैं, इन सभी चित्रों को प्रदर्शित किया गया है। दोस्तों अब बात आई है सागर की, तो आपको कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट सागर के बारे में बता दें। मध्य प्रदेश की प्रथम विश्वविद्यालय, जिसे हम डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय के नाम से जानते हैं, इसकी स्थापना 1946 में की गई थी और यह मध्य प्रदेश की प्रथम विश्वविद्यालय है। दोस्तों मध्य प्रदेश का दूसरा पुलिस ट्रेनिंग कॉलेज सागर में ही बनाया गया है। पद्माकर समारोह भी यहीं पर मनाया जाता है। स्टेनलेस स्टील कारखाना भी सागर में ही बनाया गया है। दोस्तों नौरादेही वन्यजीव अभ्यारण्य सागर में ही स्थित है।
आपको बता दें, सती का प्रथम लिखित साक्ष्य एरण से ही प्राप्त होता है। तो दोस्तों, इतना आपको सागर जिले के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तमान में मध्य प्रदेश विधानसभा उपाध्यक्ष कौन है? तो इसका सही ऑप्शन है हिना कावरे। हिना कावरे वर्तमान में विधानसभा उपाध्यक्ष हैं। दोस्तों, विधानसभा अध्यक्ष हैं एनपी प्रजापति। तो आपको इन दोनों के बारे में याद रखना है, ये एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश के लोकायुक्त का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो इसका सही ऑप्शन है पांच वर्ष। मध्य प्रदेश के लोकायुक्त का कार्यकाल पांच वर्ष का होता है। दोस्तों, एक और इंपोर्टेंट फैक्ट आपको बता दें, लोकायुक्त की नियुक्ति मध्य प्रदेश के राज्यपाल करते हैं। तो आपको ये इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, दोनों चीजें बता दी, नियुक्ति करते हैं राज्यपाल और कार्यालय कार्यकाल होता है पांच साल का। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश के किस अभ्यारण्य को डुबरी अभ्यारण्य के नाम से जाना जाता है? जिसका सही ऑप्शन है संजय अभ्यारण्य। संजय अभ्यारण्य को मध्य प्रदेश में डुबरी अभ्यारण्य के नाम से भी जाना जाता है और अब इसे संजय राष्ट्रीय उद्यान के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों, अब आपको संजय राष्ट्रीय उद्यान के बारे में बता दें, इसकी स्थापना 1971 यानी 1971 में की गई थी। मध्य प्रदेश के सीधी जिले में यह स्थापित है। दोस्तों, पक्षियों की 309 प्रजातियां पाई जाती हैं। इतना आपको संजय अभ्यारण्य के बारे में याद रखना है। दोस्तों, स्क्रीन पर कुछ और नाम ये आपको दिख रहे होंगे, इनके बारे में भी बता दें। रातापानी अभ्यारण्य रायसेन जिले में स्थित है। नौरादेही अभ्यारण्य यह सागर जिले में स्थित है और क्योनी राष्ट्रीय अभ्यारण्य यह मध्य प्रदेश के देवास और सीहोर जिले में पड़ता है। तो इतना आपको इन चारों के बारे में याद रखना है। दोस्तों, अब बात करते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे की। तो आज का क्वेश्चन है, किस एयरपोर्ट को देश का पहला कार्बन मैनेजमेंट सर्टिफाइड एयरपोर्ट बनाने की तैयारी शुरू हुई है? दोस्तों, इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में दें, हम आपके आंसर का वेट करेंगे। और आपको कोई भी प्रॉब्लम जाती है क्वेश्चन से या वीडियो से रिलेटेड तो आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। आप हमारे चैनल स्टडी यूनिवर्स को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। दोस्तों, एक और प्रॉमिस कीजिए कि साल में सिर्फ एक पेड़ आप जरूर लगाएंगे और अपने सभी घर वालों, रिश्तेदारों के साथ ये चीज शेयर कीजिए। सिर्फ साल में एक पेड़ आपको जरूर लगाना है। तो आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार, have a nice day.